यार आज की वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं एग्रीकल्चर कुछ ऐसी मशीन्स जिसे देखकर आप चौंक जाएँगे, क्योंकि इस वीडियो को देखने से पहले तक आपको लगता होगा कि आपने खेती से जुड़ी हुई सभी मशीन देख रखी हैं, जैसे ट्रैक्टर, थ्रेशर आदि। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आप मुझे ऐसे शानदार मशीन के बारे में बताने के लिए एक बार thank you ज़रूर बोलोगे दोस्तों। तो फिर बिना किसी देरी के बताता हूँ मैं आपको एग्रीकल्चर मशीनों के बारे में। नंबर एक, रूटल वर्गो। हमारे किसान भाई अपने बगीचों में फ्रूट्स तो उगा लेते हैं, लेकिन उन्हें तोड़ने का काम बड़ा दुखदाई होता है। लेकिन अब नहीं होगा, क्योंकि वर्गो एक सेल्फ ड्राइविंग रोबोट है, जिसमें सेंसर और कैमरे हैं जो इसकी आँखों के रूप में काम करते हैं, क्योंकि इसमें बोर्ड पर रोशनी भी होती है। ये दिन या रात के किसी समय बड़े कमर्शियल ग्रीन हाउस को नेविगेट कर सकता है। ये पता लगा सकता है कि कौन से टमाटर फ़सल के लिए पक चुके हैं, यानी भाई ये रोबोटिक हाथ को सब पता है कि कौन सा फल पका है और कौन सा कच्चा है। एक रोबोटिक हाथ लोगों के साथ काम करते चलता है और फल को पिचका या खराब किए बिना उठा सकता है। है ना दोस्तों, कमाल। जरा सोचिए, बिना इंसानों की मेहनत के हम कटाई कर सकते हैं। यार ये फ़ार्मिंग हर साल कुछ ना कुछ नई ऊंचाई पर पहुँच रही है और जो नई नई तकनीकें आ चुकी हैं वो बहुत से टास्क करने में सक्षम है। तो फिर अगर आपको ये मशीन पसंद आ ही गई है तो इस वीडियो को लाइक भी कर दो। हम बढ़ते हैं हमारी अगली मशीन की तरफ़। नंबर दो, M F two three seven zero ultra H D. हर साल कटाई के बाद एक बड़ी मात्रा में सूखी घास खेतों में पड़ी रहती है, जो कि अच्छा नहीं है। हम इन चीजों को स्टोर करके भी रख सकते हैं। आपकी इसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन है हमारी अगली मशीन। जी हाँ, ये इन घास के बंडलों को बना के इन्हें कलेक्ट करके स्टोर करने में अच्छा काम करते हैं। ये बैल और खेतों पर चलने के बाद घास को बेल में बदल देता है, जिसे आप दो से तीन साल तक आसानी से इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ तक कि ये मशीन आपको बेल की क्वालिटी को 20% तक बढ़ा भी देती है। मशीन के नाम में एम एफ मैसी फर्गुसन है, जो कि इस मशीन को मैन्युफैक्चर करते हैं। नंबर तीन, सी एंड स्प्रे। यार अभी तक इंसान स्मार्ट होते थे, उसके बाद फोन स्मार्ट हुए, अब ये मशीनें भी स्मार्ट हो गई हैं। जी हाँ दोस्तों, एक स्मार्ट मशीन है जो एक नए तरीके से दोहराए गए कार्य को संभालने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग करती है। इस मशीन से हम कटाई के अलावा फसलों में वीड पौधों की छटाई भी कर सकते हैं। पहले मशीन खेतों में चलकर अनचाहे पौधों को पहचानती है और फिर स्प्रे की मदद से उन पौधों पर वीड नाशक छिड़क कर उन्हें नष्ट कर उन्हें खत्म कर देती है। और क्या चाहिए यार, अब मशीन अनचाहे पौधों को ढूंढेगी भी और खत्म भी कर देगी। तो बस आप आराम से बैठिए और सोइए, मशीनें तो अपना काम कर ही रही हैं। नंबर चार, वैनेरोगी मोबाइल पंप। दोस्तों आपने कई जगह खेतों में देखा होगा कि फसलों को अपने आप पानी सींचा जा रहा है मशीन द्वारा। जी हाँ, मगर इस तकनीक का एक नुकसान भी है। वो ये है कि सिर्फ एक जगह खड़े होकर ही पानी सींच सकती है, जिससे सिर्फ लिमिटेड हिस्सों में ही पानी सींचता है। मगर इटली की कंपनी ने ये मोबाइल पंप बनाया है जो कि एक ट्रैक्टर से जुड़ा हुआ है, जिसकी मदद से ये खेतों में हर जगह जाकर पानी सींच सकता है और कोई भी फसल बिना पानी के नहीं छोड़ता। तो भाई पहले मशीन में हमने बताया फलों को तोड़ना, दूसरी में बताया घास का बंडल बनाना और अब पानी का छिड़काव करना भी बता दिया।
चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट मशीन की तरफ। नियोडीना। ये machine French specialist Neo technology द्वारा डेवलप की गई है। इसकी ऑपरेटिंग स्पीड ज्यादा हाई नहीं है, बल्कि सिर्फ चार किलोमीटर प्रति घंटा है, फिर भी इंसानों से तेज काम कर सकती है। ये मशीन नौ घंटे की शिफ्ट में पाँच हेक्टेयर तक की फील्ड को कवर कर सकती है और ये अपने कैमरे की मदद से अपने आप नेविगेट कर सकती है और हर एक फसल पे बारीकी से निगाह रखती है और अनचाहे पौधों का पता भी लगाती है और किसानों की फसल को बेहतर बनाने में मदद भी करती है। है ना यार, शानदार। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट मशीन की तरफ। नंबर छह, M R Y M tractor. ये ट्रैक्टर प्रोडक्टिविटी को बढ़ाता है और किसान के खर्चे को कम करता है। ये एक जापानी कंपनी की मशीन है जो कि एडवांस तरीके से खेतों का काम करती है। उसका अच्छा पार्ट ये है कि बहुत ही किफ़ायती दाम और छोटे साइज में अवेलेबल है, जिससे हम इसे आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर सात, स्मैश। ये एक मोबाइल रोबोटिक मशीन है जिसे दुनिया के दस देशों ने मिलकर बनाया है और ये इंसानी मेहनत को पूरी तरह से हटाने के लिए बनाई गई है। इस मशीन में एक रोबोटिक हाथ है, एक ड्रोन है और एक बेस है और ये सब चीजें इस मशीन को बहुत सारे काम करने में सक्षम बनाती हैं, जैसे कि सिस्टम सॉइल कंडीशन को चेक कर सकता है और सॉइल में केमिकल भी डाल सकता है, जिनमें खाद और कीटनाशक दोनों रहते हैं।
नंबर आठ, कोफरा सीडीसी कॉम्पैक्टर। जमीन हिल रही है, जोर के झटके महसूस हो रहे हैं। शायद कोई साउथ के सुपरस्टार की एंट्री होने वाली है, क्योंकि इस तरह के जमीन हिला देने वाले सीन तो हमारी साउथ की मूवी में कहीं ना कहीं जरूर होते हैं। पर फिलहाल जमीन वाइब्रेट कर रही है क्योंकि उसके ऊपर वर्क कर रही है ये कॉम्पैक्शन की हैवी लोड देने वाली मशीन, जिसके पास अपना एक इतना मजबूत हाथ है जो किसी भी जमीन या कठोर पत्थर पर भी पड़ जाए तो ये उसको चकनाचूर कर देता है। इस मशीन में व्हील के नाम पर एक टैंकर के चेन से चलने वाली चीज है जो किसी भी तरह की लैंड पर आराम से अपने आप को चला लेती है। आपको डैम के लिए या फिर किसी ऐसे काम के लिए हार्ड वाली जमीन की जरूरत है तो ये मशीन जिसके साथ सर्कुलर कंपैक्ट करने वाला आयरन का मजबूत और इसके साथ ऊपर के लोड पड़ती है, आयरन की बड़ी बड़ी कॉइल की मार जो जमीन पर इसको और भी ज्यादा लोड देती है। बड़े बड़े कंस्ट्रक्शन वर्क में जहां पर आपने डी फाउंडेशन को करना है, उस जमीन को ये हाई लोड खेलने वाली जमीन बना देती है।